Shri Vedanta civil service academy Indore में आपका स्वागत है। ये लेक्चर जो है, जो मध्य प्रदेश का जनसंपर्क विभाग है, ठीक है, उसके ये महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर हैं, तो प्लीज पूरा लेक्चर वॉच कीजिए। कई बार क्या होता है, इस विभाग की वेबसाइट जो होती है डायरेक्ट वहां से क्वेश्चन पूछ लेता है, तो ये लेक्चर आपके लिए बहुत लाभदायक होगा एग्जाम के लिए, ठीक है। तो पहला जो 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 पहला क्वेश्चन है वो है काल भैरव और राम घाट। काल भैरव और राम घाट मंदिर कहां पर है? तो ये मंदिर कहां पर है? उज्जैन में स्थापित है। देखना, जो काल भैरव है उनकी संख्या आठ है, ठीक है, उसमें से एक काल भैरव कहां पर है? ये उज्जैन में स्थापित है। राजा महल चतुर्भुज मंदिर कहां पर स्थित है? तो वो ओरछा निवाड़ी में स्थित है। राजा महल जो इसलिए कहते हैं कि भारत में एकमात्र ये मंदिर है राम जी का, जहां पे भगवान राम को भगवान राम ना पूछकर राजा के रूप में पूजाता है, इसलिए इसको कहा गया है राजा महल। हुआ क्लियर? ये कहां पर है? ये ओरछा निवाड़ी में है। चतुर्भुज मंदिर कहां पर है? ये भी ओरछा निवाड़ी में स्थित है। जैन धर्म भगवान पार्श्वनाथ का मंदिर और एक है राजा राजेश्वरी माता का मंदिर कहां पे स्थित है? तो ये है जिला शाजापुर में। मां शारदा मंदिर कहां पे स्थित है? तो ये आपको सबको याद होगा, ये है सतना जिले मैहर में, ठीक है। मैहर से अलग होकर, अभी सतना से अलग होकर जो मैहर है वर्तमान में जिला बन चुका है, ये मैहर में स्थापित है। <clears throat> श्री सर्वोदय दिगंबर जैन मंदिर कहां पे स्थित है? तो ये अनूपपुर में स्थापित है। बैजनाथ महादेव मंदिर कहां पर है? तो ये आगरमालवा में स्थापित है। श्री राम जानकी मंदिर कहां स्थित है? तो ये है हरदा जिला के भादू गांव में स्थापित है। कौन सा? श्री राम जानकी मंदिर। तो अभी वर्तमान में राम मंदिर बन रहा है, इसलिए ये क्वेश्चन वहां से पूछ सकता है कि एमपी में जा मां जानकी, मां राम जानकी मंदिर कहाँ पे है? तो वो हरदा जिला है, वो वहां पे कहाँ पर है? तो ये भादू गांव में है। इसको आप थ्री स्टार लगा लो कि श्री राम जानकी मंदिर कहाँ पर है? भादू गांव हरदा जिले में है। प्राचीन त्रेता युगीन भगवान शनिदेव, भगवान शनिदेव मंदिर कहाँ पे स्थापित है? तो ये एक पहाड़ी है मुरैना में, उस पहाड़ी का नाम क्या है? वो है शनिचर पहाड़ी, ठीक है। यहां पर स्थित है कौन सा? प्राचीन त्रेता युगीन भगवान शनिदेव का मंदिर है। इंदौर के खजराना मंदिर का निर्माण कब किया गया था? तो ये किया गया था सत्रह सौ पैंतीस में किया गया था। किसके द्वारा किया गया था? तो मां देवी अहिल्या के द्वारा किया गया था।
चंद्रोदय शिव मंदिर और मठ, चंद्रोदय शिव मंदिर और मठ का निर्माण किसने कराया था? तो चेदी शासक के गुरु थे कौन? प्रबोध शिव। प्रबोध शिव थे, उन्होंने चंद्रदेव शिव मंदिर और मठ का निर्माण करवाया था। श्री झोतेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? तो ये नरसिंहपुर में स्थित है। सात घोड़े वाले रथ पर खड़े वे खजुराहो का प्राचीन मंदिर चित्रगुप्त मंदिर, ग्यारहवीं सदी का यह मंदिर किसको समर्पित है? तो जहां पे सात घोड़े आएंगे तो वहां पे आप टिक करना किसको? सूर्य देव को। हुआ क्लियर? पशुपतिनाथ मंदिर किस नदी किनारे है? तो वो शिवना नदी के किनारे है। तीन मुख वाली त्रिशक्ति माता बगलामुखी का मंदिर कहाँ पे स्थित है? तो ये है नलखेड़ा। नलखेड़ा आगर मालवा में स्थित है। इसे आईएमपी कर लो, आईएमपी क्यों कर लो वो सुन लो कहानी, ठीक है। जो महाभारत युद्ध हुआ था, महाभारत युद्ध के समाप्ति के पश्चात जीतने के उपलक्ष्य में श्री कृष्ण ने युधिष्ठिर को निर्देश दिया कि आप एक मंदिर बनाओ, और वो मंदिर जो बना था वो मंदिर था कौन सा? त्रिमुख शक्ति, त्रिशक्ति माता बगलामुखिया मंदिर कहाँ स्थापित हुआ था? ये हुआ था नलखेड़ा में। वो किसने इसका निर्माण किया था, बनाया था? वो थे पांडव के सबसे बड़े भाई युधिष्ठिर ने। किसके निर्देश से बनाया गया था? तो वो श्री कृष्ण के निर्देश से बनाया गया था। इसलिए ये जो पौराणिक इसका महत्व है, इसलिए आईएमपी हो जाता है, इसलिए इसको आप याद कर लेना कि बगलामुखी का मंदिर कहाँ पर है? आगरा जिले में। वो कहाँ पर है? नलखेड़ा में। अंजलि लाल मंदिर कहाँ स्थित है? तो वो है ब्यावरा राजगढ़ जिले में। मंगलनाथ मंदिर कहाँ पे स्थित है? तो ये है उज्जैन में। एक्चुअली हुआ क्या था, भगवान शंकर थे, भगवान शंकर की एक कहानी मान्यता एक है, भगवान शंकर का जो एक पसीना की बूंद है वो पृथ्वी में गिरी थी। प-, प-, भगवान शंकर की एक पसीने की बूंद पृथ्वी में गिरी, जहां पे गिरी थी वहां से एक ग्रह अलग हो गया। वो जिस बिंदु पे गिरी थी वो बिंदु आज कहाँ पर है? उज्जैन में। और जहां से वो एक ग्रह अलग हुआ वहां से हटकर, तो वो कहलाया लाल ग्रह, जिसको मंगल ग्रह बोलते हैं। जहां पे बूंद गिरी थी वो थी उज्जैन, वहां पे जो मंदिर है उसी को बोलते हैं मंगलनाथ मंदिर। तो एक ऐसी एक मान्यता है, ठीक है, जो उज्जैन में स्थापित है। विंध्य का इकलौता प्राचीन वेंकटेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? तो वो है मुक्त यांग रंज सतना जिले में। आठ भैरव में से प्रमुख काल भैरव किस नदी पर है? तो वो है क्षिप्रा नदी पर। देखना, जो भगवान शंकर को गुस्सा आया था तो इनके गुस्से से आठ भैरव का जन्म हुआ था, ठीक है, जिसमें से जो काल भैरव है ये उज्जैन में स्थापित है। वो किस नदी किनारे स्थापित है? वो है क्षिप्रा नदी के किनारे।
पूर्व का सोमनाथ किसे कहते हैं? तो भोजपुर को कहते हैं। नाग चंदेरी, नाग चंदेश्वर मंदिर कहाँ पे स्थित है? तो ये भी उज्जैन में स्थापित है। हनुमान धारा कहाँ स्थित है? तो ये सतना में स्थापित है। प्राचीन गरुड़ मंदिर कहाँ स्थित है? तो ये है नरसिंहपुर में। गड़ा कालिका मंदिर कहाँ पे स्थित है? तो ये है धार में। संदीपनी आश्रम कहाँ पर है? तो ये है उज्जैन में। और संदीपनी कौन थे? तो भगवान कृष्ण और भगवान बलराम के ये गुरु रहे हैं संदीपनी, ठीक है। इन्हीं का आश्रम कहाँ पर है? वो है उज्जैन में। जागेश्वर नाथ मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो वो है दमोह जिले में। टेकरी सरकार हनुमान मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो ये भी कहाँ पर स्थित है? स्थित है? ये गुना में स्थित है। परमार कालीन प्रसिद्ध रिद्धिनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? तो ये हरदा में। ये चीज याद रखना, क्योंकि परमारों का शासन रहा है कहाँ पर? धार में, उज्जैन में रहा है, ठीक है, मालवा में रहा है। तो ये आपसे आप कंफ्यूज होगे कि परमार कालीन मंदिर पूछेगा आपसे रिद्धि मंदिर, तो ये हरदा में स्थित है। तो ये फैक्ट याद रखना कि परमार कालीन रिद्धिनाथ का मंदिर कहाँ पर है? तो वो हरदा जिले में स्थित है। और हरदा जिले में एक मंदिर है माँ जानकी, माँ राम जानकी का मंदिर कहाँ पर है? वो भी हरदा जिले में। विजयनाथ धाम मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो ये है कटनी में। प्रसिद्ध सिद्धनाथ मंदिर कहाँ पर है? तो ये देवास में स्थित है। ममलेश्वर ज्योतिर्लिंग कहाँ पर स्थापित है? तो ओमकारेश्वर खंडवा में। ममलेश्वर, इसका नाम क्या है? ममलेश्वर है। कहाँ पर है? ओमकारेश्वर में, ठीक है। और जो यहाँ पे ओमकारेश्वर में वर्तमान में एक मूर्ति स्थापित की जा रही है किसकी? आदि गुरु शंकराचार्य की। उसकी हाइट कितनी है? वो हाइट है 108 यानी 108 फीट। इनकी जो आयु की अवस्था बताई गई है मूर्ति में, वो कितनी बताई गई है? वो 12 वर्ष बताई गई है। क्यों बताई गई है? क्योंकि 12 वर्ष की अवस्था में ये ओमकारेश्वर आए थे। नाग चंद्रेश्वर मंदिर के कपाट केवल नाग पंचमी के दिन खुलते हैं। हुआ क्लियर? केवल नाग पंचमी के दिन खुलते हैं। ये कहाँ पर है? वहां जहां पे भगवान शंकर होंगे वहीं पर नाग होंगे, और वो कहाँ पर होगा? उज्जैन होगा। प्रसिद्ध महालक्ष्मी मंदिर कहाँ स्थित है? तो ये है रतलाम जिले में।
कलचुरी कालीन कलाकृतियों से सुसज्जित बाबा कोटेश्वर धाम, बाबा कोटेश्वर धाम जो है कहाँ पे स्थित है? तो बालाघाट में। कभी क्वेश्चन आ गया आपसे कि कलचुरी शासन कहाँ तक फैला था, तो वो बालाघाट में फैला था। इस चीज को आप भी याद कर लेना, ठीक है। कोटेश्वर धाम कहाँ पर है? तो बालाघाट में है। बालाघाट में ही एक वारासिवनी जगह है, वारासिवनी में ही एक जगह है रामपायली, और रामपायली में ही वर्तमान में जो हेगड़े हेडगेवार जी हैं, जो आरएसएस संस्थापक रहे हैं, उनकी मूर्ति की स्थापना की जा रही है। जो आरएसएस है उसकी स्थापना नागपुर में की गई थी। कब की गई थी? 1925 में की गई थी। किसने किया था? तो हेगड़े हेडगेवार द्वारा किया गया था। वो जो हेडगेवार जी हैं, इनकी वर्तमान में बालाघाट के जो रामपाल जगह है वहां पे मूर्ति स्थापित की जा रही है, ठीक है। और यहीं पर कोटेश्वर धाम भी कहां पर है? बालाघाट में। श्री नवग्रह मंदिर त्रिवेणी संगम कहां पर है? तो ये है उज्जैन में। ये चीज रखना, त्रिवेणी संगम। कई बार ऐसे क्वेश्चन पूछ लेता है पीएससी, इसलिए त्रिवेणी संगम कहां पर है? तो वो है उज्जैन में। नवग्रह मंदिर त्रिवेणी संगम कहां पर है? तो वो है उज्जैन में। भगवान शिव को समर्पित विराट मंदिर कहां पर है? तो वो है शिव से कर लेना शहडोल सोहागपुर। हुआ क्लियर? सतपुड़ा की पहाड़ियों पर स्थित प्रसिद्ध भीलट देव मंदिर, प्रसिद्ध भीलट देव मंदिर कहां पर स्थित है? तो वो है बड़वानी में। शक्तिपीठ मां हरसिद्धि का मंदिर कहां पर है? तो उज्जैन में है। ये इसलिए आईएमपी है क्योंकि जो उज्जैन के राजा रहे हैं विक्रमादित्य, विक्रमादित्य जो राजा रहे हैं उनकी ये कुल देवी रही है। और आप कभी उज्जैन गए होंगे तो महाकाल मंदिर पहले एक चौराहा पड़ता है जहां पे शेर है, उसके राइट हैंड में जाओगे आप तो वहां पे एक मंदिर गए होंगे आप, तो उस मंदिर में यहाँ पे दिए जलते हैं इस टाइप से, ठीक है। वो जो मंदिर है वही मंदिर हरसिद्धि मंदिर है। वो मंदिर महत्वपूर्ण क्यों है? क्योंकि ये मंदिर जो विक्रमादित्य है उनकी कुल देवी थी। और वर्तमान जो 19 का पीएससी का जो एंट्री हुआ है वहां पे ये क्वेश्चन पूछ लिया था कि जो विक्रमादित्य जी हैं उनकी कुल देवी माता का मंदिर कौन सा है? तो वो है शक्तिपीठ माँ हरसिद्धि। हरसिद्धि यानी कि आपकी हर मनोकामना पूरी होगी, इसका मतलब ये होता है। दूला देव मंदिर कहां पर है? तो ये छतरपुर खजुराहो में स्थित है। प्राचीन गढ़हरा हनुमान मंदिर कहां पर है? तो वो सागर में। प्रसिद्ध तीर्थ बड़वानी बावनगढ़ कहां पर है? तो ये बड़वानी में, सबको याद होगा।
मां झापला देवी का मंदिर कहां पर है? तो वो कटनी जिले में है। प्राचीन झिंगुरदा हनुमान मंदिर कहां पर स्थित है? तो ये सिंगरौली जिले में स्थित है। प्रसिद्ध छिंद धाम हनुमान मंदिर ये रायसेन में है, इसे आप आईएमपी कर लो क्योंकि ये मंदिर बहुत प्रसिद्ध मंदिर है, ठीक है। छिंद धाम हनुमान मंदिर कहां पर है? रायसेन में है। प्राचीन श्रीनाथ का मंदिर कहां पर है? तो ये है राजगढ़ नेवाज नदी पर, नदी का नाम क्या? नेवाज नदी। सुखानंद नदी, सुखानंद मंदिर कहां पर स्थित है? तो वो है नीमच जिले में। आस्था एवं हस्तशिल्प का अनूठा संगम सूर्य मंदिर कहां पे स्थित है? तो आप सभी को पता है ये कहां पर है, ये ग्वालियर में स्थित है। प्रसिद्ध जैन तीर्थ सोनागिरी कहां पर है? तो ये भी पता है आपको, ये दतिया जिले में स्थित है। प्रसिद्ध दार्शनिक स्थल जटाशंकर, जटाशंकर और एक है नोहलेश्वर मंदिर कहां पे स्थित है? तो ये दोनों एक ही जगह पर है, वो है दमोह जिले में। श्री महालक्ष्मी मंदिर कहां पे स्थित है? तो ये है खरगोन जिले में। आध्यात्मिक संत श्री दादू जी धूनी वाले का मंदिर कहां पे स्थित है? तो ये आपको पता है कि इनका कार्य क्षेत्र कौन सा रहा है, ये रहा है खंडवा जिले। तो इनका जो मंदिर कहाँ पे होगा वो खंडवा में स्थापित होगा। हनुमान जी का प्रसिद्ध स्थल रणजीत स्वामी हनुमान मंदिर कहाँ पर है? तो ये आपको पता है, ये है इंदौर में। ये है इंदौर में। प्राचीन गरुड़ मंदिर कहाँ पर है? तो वो है नरसिंहपुर में। बीजासन देवी का प्राचीन मंदिर कहाँ पे स्थित है? तो ये सलकनपुर में है। वर्तमान में यहाँ पर कॉरिडोर बना जा रहा है, इसलिए याद रखना जो बीजासन मंदिर है, जो बीजासन देवी का मंदिर है वो कहाँ पर है? सलकनपुर सीहोर में स्थित है। यहाँ पे भी वर्तमान में कॉरिडोर बनाने की बात की गई है। श्री आनंदपुर मंदिर कहाँ पर है? तो आनंद से कर लेना अशोकनगर। प्रसिद्ध जैन तीर्थ स्थल गुम्मटगिरी कहाँ पर है? तो वो भी कहाँ पर है? इंदौर में। हुआ क्लियर? मध्य प्रदेश के प्रमुख महल और किले, ये भी जो जनसंपर्क विभाग है वहां पे ये सब दिया गया था, इस लिस्ट में इंक्लूड किया गया है। राजा रानी महल कहाँ पे स्थित है? तो ये है अशोकनगर में।
संबलगढ़ किला कहाँ स्थित है? तो ये है मुरैना डिस्ट्रिक्ट में। बीजा बीजा मंडल बीजा मंडल किला कहाँ पे स्थित है? तो ये है विदिशा में। रानी रूपमती महल कहाँ पे स्थित है? तो ये है धार में। बहत्तर बीघा में विस्तृत हनुमानगढ़ का हनुमानगढ़ किला कहाँ स्थित है? बजरंग। बहत्तर बीघा में विस्तृत बजरंगगढ़ का किला कहाँ स्थित है? तो ये है गुना जिले में। पंद्रहवीं शताब्दी में निर्मित बादल महल दरवाजा ये कहाँ पे स्थित है? तो ये स्थित है चंदेरी अशोकनगर में। कौशल महल कहाँ पे स्थित है? तो ये है चंदेरी अशोकनगर जिले में। हिंडोला महल कहाँ पे स्थित है? तो ये भी मांडू के धार जिले में स्थित है। अटेर का किला और गुहद किला दोनों किले, आपसे ये क्वेश्चन जो है अटेर किला पूछे आपसे या गुहद किला पूछे, दोनों किले कहाँ पर है? ये भिंड में है और इसे आप आईएमपी कर लेना। ये क्वेश्चन पूछता है अटेर किला कहाँ पर है, गुहद किला कहाँ पर है। मध्य प्रदेश का काला ताजमहल कहाँ पर है? ये सब पता है, बुरहानपुर जिले में। ऐतिहासिक प्राकृतिक सौंदर्य का संगम अजयगढ़ किला कहाँ पर है? तो ये है पन्ना जिले में। मल्हार राव होलकर की जो छतरी है वो कहाँ पे स्थित है? तो वो है भिंड जिले में। विजयगढ़ राघवगढ़ का किला कहाँ स्थित है? तो ये है कटनी में। भारत के जिब्राल्टर के नाम से किसे जाना जाता है? तो वो है ग्वालियर का किला। इसे और एक चीज बोलते हैं, किलों का रत्न नहीं बोलते हैं इसे। और इसे सूरज सेन ने बनाया था 525 में। बलदेवगढ़ का किला कहाँ पे स्थित है? तो वो है ग्वालियर में। गिन्नौरगढ़ किला कहाँ पे स्थित है? तो ये है रायसेन में और ये तोतों के लिए प्रसिद्ध है। तीन गोल स्मारक कहाँ पर है? तो ये है बड़वानी में। वीर सिंह पैलेस कहाँ पर है? तो वो है दतिया जिले में। जनसंपर्क विभाग प्रश्न उत्तर मध्य प्रदेश के प्रमुख गुफाएं हैं। अब हुआ क्लियर? अब चलते हैं आगे गुफाओं में। भीमबेटका गुफा कहाँ पे स्थित है? तो ये है रायसेन जिले में। बाघ की गुफा कहाँ स्थित है? तो ये है धार में।
सारू मारू गुफा कहां पर है? तो ये है सीहोर जिले में। अब ये यहां से चलते हैं मिसलेनियस क्वेश्चन, ठीक है। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि समांतर मुख्यमंत्री किसान कल्याण की शुरुआत कब हुई थी? तो इसकी शुरुआत हुई थी 2020 को। 2020 को मुख्यमंत्री किसान सम्मान निधि की शुरुआत हुई थी और इसमें जो पात्र होता है, पात्र व्यक्ति होता है, उसे 6000 प्रति वर्ष की राशि प्रदान की जाती है, दो दो हजार के स्लॉट में। हुआ क्लियर? देवास जिले में बांस उत्पाद की विदेश तक पहुंच हो चुकी है, ठीक है, इसलिए 2025 तक 2025 तक 2085 हेक्टेयर भूमि पर बांस लगाने का लक्ष्य रखा गया है। तो आपसे सिंपल क्वेश्चन पूछेगा कि एक जिला एक उत्पाद के तहत बांस कहाँ का है, तो वो है देवास जिले का। देश के टॉप थ्री, देश के टॉप थ्री गरीबी, गरीब को गरीबी, गरीबी कम करने वाले राज्यों में, राज्यों में मध्य प्रदेश शामिल हो चुका है। हुआ क्लियर? नीति आयोग ने रिपोर्ट जारी की है और रिपोर्ट के according multi dimension poverty, poverty index यानी कि बहुआयामी गरीब सूचकांक जो होता है एमपीआई, ठीक है, इसके अकॉर्डिंग देश में एक करोड़ छत्तीस लाख लोग गरीबी से बाहर आए हुए हैं, ठीक है। तो आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि टॉप थ्री में एमपी स्थान रखता है कि नहीं, तो उसका रखता है, उसका आंसर क्या होगा? वो होगा एमपी स्थान रखता है, ठीक है। देश के टॉप थ्री गरीबी में कमी करने वाले राज्यों में मध्य प्रदेश शामिल हो चुका है। हुआ क्लियर? नीति आयोग की एक रिपोर्ट जारी की है, उस रिपोर्ट के अंतर्गत, रिपोर्ट कौन सी है? वो है बहुआयामी गरीबी सूचकांक। इस सूचकांक के अकॉर्डिंग प्रदेश में यानी कि एमपी में एक करोड़ छत्तीस लाख लोग गरीबी से बाहर हो चुके हैं। तो ये डाटा आपको, आपके लिए आईएमपी हो जाता है। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव में मतदाताओं को जागृत करने के लिए शुभंकर कौन सा था? तो वो था रेवा शुभंकर। रेवा किसको बोलते हैं? तो रेवा बोलते हैं नर्मदा का एक नाम है। ये नाम किसने दिया था? तो ये नाम दिया था इनके पति पुरुकुत्स ने, ठीक है। और रेवा नाम कहाँ मिलता है प्राचीन में? तो ये नाम मिलता है कहाँ पर? शतपथ ब्राह्मण में। तो आपको तीन क्वेश्चन पूछेगा, शुभंकर क्या है? रेवा शुभंकर। रेवा किसका नाम था? नर्मदा का नाम था। किसने दिया था? ये दिया था पुरुकुत्स ने दिया था। कहाँ पे उल्लेख है? तो ये है शतपथ ब्राह्मण में उल्लेख। हुआ क्लियर?
पातालकोट कहाँ स्थित है? तो ये है छिंदवाड़ा में स्थित है। और यहाँ पे जो है भारिया जनजाति पाई जाती है। इनका नाम भारिया क्यों है? क्योंकि जब अज्ञातवास काट रहे थे कौन? पांडव लोग, ठीक है, तो यहाँ पे अज्ञातवास काटने के लिए यहाँ पर भी गए थे। जब यहाँ पे गए थे तो पांडवों ने इनको जो शस्त्र शस्त्र चलाना सिखाया और ये यहाँ की जनजाति शस्त्र चलाना सीख गई। जब ये सीखी, ठीक है, तो इन्होंने भार लिया किसका? पांडव की सुरक्षा का, इसलिए इनका नाम जो है भारिया जनजाति नाम पड़ा। हुआ क्लियर? ग्वालियर किस पर्वत पर स्थित है? तो वो है गोपांचल पर्वत पर। पूर्व पूर्वा जलप्रपात, इसका नाम क्या है? पूर्वा जलप्रपात कहां पर है? तो वो रीवा जिले में है। अटल पार्क कहां स्थापित किया होगा? अटल पार्क स्थापित हुआ कहां पर? वो होगा सागर जिले में। बाण सागर बांध मध्य प्रदेश के किस जिले में है? तो वो है शहडोल में। नदी कौन सी है? तो वो है सोन नदी, ठीक है। और इसका नाम जो है बाण सागर किस नाम रखा गया है? तो वो नाम रखा गया किस पर? वो रखा गया है बाण भट्ट के नाम पर ही इस परियोजना का नाम रखा गया है बाण सागर बांध। किस जिले में है? शहडोल जिले में है। किस नदी पर है? सोन नदी पर है। बागचूर वाटर पार्क और चांद सिल्वर वाटर पार्क कहाँ स्थित है? तो ये है पन्ना जिले में। मल्हार राव की छतरी कहाँ पर है? तो ये बता चुका हूं आपको, ये है भिंड में। माटी टिला माटी टीला बांध किस नदी पर है? तो ये बेतवा नदी पर है। हुआ क्लियर? मोरवन डैम कहाँ पे स्थित है? तो ये नीमच में स्थित है मोरवन डैम। कुकरू चोटी कहाँ पे स्थित है? ठीक है, कुकरू चोटी ये पूछेगा आपसे, तो कुकरू चोटी कहाँ पे स्थित है? तो ये है बैतूल जिले में। और बैतूल जिले में जो जनजाति पाई जाती है उसका नाम क्या है? वो है कोरकू जनजाति पाई जाती है, ठीक है। और वहीं पर चोटी पाई जाती है, इसका नाम क्या है? कुकरू चोटी। <clears throat> तो दोनों का नाम सिमिलरिटी है, इसलिए आपको याद करने में आसानी जाएगी। बी फॉल जमुना फॉल कहाँ पर है? तो यह है नर्मदापुरम के पचमढ़ी में स्थित है। मीठा तालाब कहाँ पे स्थित है? तो वो है देवास जिले में। अमृत भारत स्टेशन, इसे आप फाइव स्टार लगा लीजिए। अमृत भारत स्टेशन योजना के अंतर्गत मध्य प्रदेश के कितने स्टेशन, एमपी कितने स्टेशन शामिल किए गए हैं? तो वो किए गए हैं चौंतीस स्टेशन शामिल किए गए हैं। इसे आप फाइव स्टार लगा लीजिए, ये क्वेश्चन आने की संभावना है। कितने स्टेशन है अमृत के? वो है चौंतीस स्टेशन। कोलार डैम कहाँ पर है? तो ये भोपाल में है। डमरू घाटी कहाँ पर स्थित है? ये है नरसिंहपुर जिले में। धूपगढ़ चोटी कहाँ पर स्थित है? वो है नर्मदापुरम में। हाथी नाला जलप्रपात कहाँ पर स्थित है? वो है नरसिंहपुर में। पेंच टाइगर रिजर्व कहाँ अवस्थित है? तो वो है छिंदवाड़ा सिवनी में। ये दोनों जगह, ठीक है। और यहीं पर पाया जाता है मोगली। मोगली कहानी का संबंध इसी संबंध है। जो मोगली कहानी मिलती है हमें वो मिलती है बुक में। बुक का नाम क्या है? The jungle book. किसने लिखा है? वो लिखा है रुडयार्ड किपलिंग लिखा है, ठीक है। राष्ट्रीय लघु उद्यान दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है तीस अगस्त को राष्ट्रीय लघु उद्यान दिवस मनाया जाता है। किस अभ्यारण्य को चंबल नदी दो भागों में विभाजित करती है? <clears throat> तो वो है गांधी सागर अभ्यारण्य को चंबल नदी जो है दो भागों में विभाजित करती है। स्तूप की नगरी सांची में विशेष रूप से विशेष रूप से कितने मेगावाट की सौर ऊर्जा सौर ऊर्जा परियोजना संचालित की जा रही है? तो उसका है आंसर आठ मेगावाट। हुआ क्लियर? और सांची जो है यूनेस्को में कब शामिल किया गया था? तो वो किया गया था 1989 को। मध्य प्रदेश की पहली, ये मध्य प्रदेश और भारत भारत दोनों की पहली सोलर सिटी कौन सी है? वो है सांची। भीमगढ़ बांध कहाँ पे स्थित है? तो ये सिवनी में स्थित है। कभी क्वेश्चन आएगा आपसे कि एशिया का सबसे बड़ा मिट्टी का बांध कौन सा है? तो वो भी भीमगढ़ बांध है। किस नदी पर है? तो ये है बैनगंगा नदी पर है। भूर सिंह द बारासिंगा को किस राष्ट्रीय उद्यान ने अपना शुभंकर बनाया है? तो सिंपल सी बात है, ये है कान्हा किसली, ठीक है। और जो वहां बारासिंगा पाए जाते हैं ये किस प्रजाति के हैं? तो बेडरी प्रजाति के बारासिंगा है। तो ये भी क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। हुआ क्लियर? ये है कान्हा किसली। ये कहां पर है? तो ये है मंडला प्लस बालाघाट में। हुआ क्लियर? बालाघाट जो है इसमें थर्टी परसेंट और सेवेंटी परसेंट, सेवेंटी परसेंट फैला है किसे? मंडला में काना किसली, और थर्टी परसेंट फैला है किसमें? बालाघाट में काना किसली। पर कभी क्वेश्चन आएगा आपसे बालाघाट और मंडला दोनों आंसर दिया है, क्वेश्चन ऑप्शन दिया है, तो उसका आंसर मंडला होगा। परंतु जब मंडला नहीं दिया है और बालाघाट दिया है तो उसका आंसर बालाघाट होगा। जीआई टैग प्राप्त करता कड़कनाथ मुर्गा एक जिला एक उत्पाद के तहत, ये तो पता ही आपको होगा, झाबुआ जिला। पेसा एक्ट जो है कितने विकास खंड लागू हुआ है? सिंपल सी बात है, विकास कितनी संख्या है वो 98, ठीक है। पेसा एक्ट 15 नवंबर 2022 को लागू किया गया था। कहां से लागू किया गया था? वो है शहडोल से। हुआ क्लियर? ठीक है। इस दिन क्यों किया गया था? क्योंकि ये इस दिन जयंती होती है, किसकी होती है? बिरसा मुंडा की, इसलिए इसी दिन किया गया था 15 नवंबर। आपको याद रखने में आसानी होगी। वो पेसा एक्ट आया कब था? तो पेसा एक्ट आया था नाइनटीन नाइन्टी सिक्स में, उन्नीस सौ छियानवे में पेसा एक्ट आया चुका था। हुआ क्लियर? हल्दी जो है ओ डी ओ पी यानी कि ओ यानी कि वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट में शामिल है। कहां से? ये शहडोल जिले में से शामिल किया गया है। कोरोपनी प्रकृति हिरण पार्क, हिरण पार्क जो है कहां स्थित है? तो ये डिंडोरी में स्थित है। गोपी कृष्ण सागर डैम कहां पे स्थित है? तो ये गुना में स्थित है। देश का पहला medical science and engineering research centre कहां पे स्थित है? तो ये है भोपाल के भौरी में। देखना यहां पर कहां पर देश आ रहा है, ये देश का पहला है, इसलिए आपके लिए आईएमपी हो जाता है कि देश का पहला medical science and research engineering centre कहां स्थित है हो रहा है? तो ये हो रहा है भोपाल के भौरी में। तुलसी संग्रह मध्य प्रदेश में कहां स्थित है? तो ये सतना जिले में स्थित है। मध्य प्रदेश का पहला राज्य, मध्य प्रदेश पहला राज्य है जहां पे ग्रीन सिटी इंडेक्स शुरू किया गया है। हुआ क्लियर? यानी आपसे क्वेश्चन आएगा ग्रीन सिटी इंडेक्स शुरू करने वाला कौन सा राज्य है? प्रथम राज्य, तो वो है कौन सा अपना? मध्य प्रदेश। सचिन तेंदुलकर ने वनडे मैच में 200 रन मारे थे, नहीं कि दो तक मारे थे, कहां पे मारे थे? तो ये है आपका ग्वालियर के कप्तान रूप सिंह स्टेडियम में, ठीक है। अगर आपसे क्वेश्चन आएगा कि सहवाग ने 200 रन कहां मारे थे, तो वो मारे थे इंदौर के होलकर स्टेडियम में। सहवाग आएगा तो इंदौर होलकर स्टेडियम, और सचिन तेंदुलकर आएगा तो वो है ग्वालियर के रूप सिंह स्टेडियम में।
मध्य प्रदेश में मेडिकल की पढ़ाई हिंदी भाषा में कराई जाएगी और ये ऐसा करने वाला प्रथम राज्य है। हुआ क्लियर? पहला राज्य है। नवगठित कर्माझिरी अभ्यारण्य कहां पर है? तो वो सिवनी में स्थापित है। केंद्र सरकार ने जनजाति कार्य मंत्रालय के अंतर्गत देश के एकलव्य आदर्श आदिवासी विद्यालय के लिए बेंगलोर में बेंगलोर में तीसरे नेशनल कल्चर, कौन सा कल्चर था ये? ये तीसरा नेशनल कल्चर था। इसमें एमपी ने कौन सा स्थान प्राप्त किया? जो तीसरे में तीसरा ही स्थान प्राप्त किया, ये चीज को आप याद रखना। श्री बादल भोई राज्य जनजाति संग्रहालय कहां पर है? देखना, एक आएगा बादल भोई, उसका आंसर क्या होगा? छिंदवाड़ा। इसकी स्थापना कब हुई है? ये हुई है उन्नीस सौ चौवन में इसकी स्थापना हुई है। हुआ क्लियर? ठीक है। एक आएगा राजकीय जनजाति संग्रहालय, ठीक है, तो राजकीय राजकीय जनजाति जो संग्रहालय है इसकी स्थापना कहाँ पे की गई है? ये की गई है भोपाल में। कब की गई है? 2013 को। राजकीय आएगा तो भोपाल, बादल भुई आएगा तो छिंदवाड़ा, छिंदवाड़ा आया तो उन्नीस चौवन, भोपाल आएगा तो 2013। हुआ क्लियर? कान्हा किसलरी राष्ट्रीय उद्यान में टाइगर रिजर्व कब लागू किया गया था? तो ये किया गया था 1 जून 2015 को। ये डेट आपको याद होना चाहिए। क्यों होना चाहिए? क्योंकि अभी एमपी टाइगर में सर्वाधिक संख्या वाला राज्य बन चुका है, जिसमें टाइगर संख्या सात सौ पचासी है। तो सिंपल सी बात है, ये टाइगर स्टेट भी है, तो ये पूछ सकता है कि कान्हा किसली में कब टाइगर रिजर्व बनाया गया था, तो वो बनाया गया था 1 जून 2015 को। ये सारा डाटा जनसंपर्क विभाग से लिया गया है। ग्लोबल इन्वेस्ट समिट 2023 कहां पे हुआ है? तो ये हुआ है इंदौर में। नौवां अंतर्राष्ट्रीय वन मेला, वन मेला कहां हुआ है? तो ये हुआ है भोपाल में। निमाड़ी जिला कब गठित किया गया था? तो 2 अक्टूबर 2018 किया गया था। किस नदी के तट पर है? तो ये है बेतवा नदी के तट पर स्थित है। मध्य प्रदेश में नर्मदा नदी का अपवाह क्षेत्र कौन सा कितना है? एमपी में बहती है वो कितनी? दस सत्तर बहती है, परंतु उसकी कुल लंबाई कितनी है? वो है बारह तेरह उसकी लंबाई है। इसी का नाम क्या है? रेवा नाम है। रेवा नाम कहाँ दिया गया है? सतपथ ब्राह्मण दिया गया है। किसने दिया था? इनके जो पति थे पुरुकुश ने दिया था। हुआ क्लियर? और वर्तमान में रेवा शुभंकर लिया गया है मतदान के जो मतदाता होते हैं उनके, उनको जागरूक करने के लिए। आठवें अंतर्राष्ट्रीय, आठवें भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव कहाँ आयोजित किया गया? तो ये किया गया भोपाल में। इसे भी आप आईएमपी कर लीजिए।
मध्य प्रदेश की राजकीय मछली का नाम क्या है? तो इसे पता है आपको, महासीर मछली है। डायनासोर जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान कहां पर स्थित है? तो ये है धार जिले में। श्री अन्न बीज बैंक की ब्रांड एम्बेसडर लहरी बाई किस जिले से है? तो वो है डिंडोरी जिले से। द सिटी का डायमंड किसे कहते हैं? तो वो है पन्ना जिले को। खेलो इंडिया यूथ गेम में 5.0 का आयोजन कहां पे किया गया है? ये मध्य प्रदेश में किया गया है। कितने शहरों में हुआ है? तो ये हुआ है 8 शहरों में हुआ है, ठीक है। 8 शहर कौन से? 4 तो वही होंगे, भोपाल, इंदौर, जबलपुर, ग्वालियर, 4 तो हो गए। 2 हो गए दार्शनिक स्थल, कौन से? उज्जैन, महेश्वर। अब बचे दो, दो जिले पूर्व के हैं और वो दोनों पड़ोसी पड़ोसी राज्य, पड़ोसी जिले हैं, एक है बालाघाट और एक है मंडला, ठीक है। एक है ट्रक साइकिल, ट्रक साइकिल जो हुई है ये एमपी के बाहर हुई है, ये आईएमपी है। ये कहाँ पे हुआ है? नई दिल्ली में हुआ है। हुआ क्लियर? एक हुआ है ट्रक साइकिल नई दिल्ली में, एक आएगा रोड साइकिल, ये हुआ है जबलपुर में। इसका शुभंकर क्या था? शुभंकर था चीता और मोगली। नोबेल पुरस्कार विजेता मध्य प्रदेश के विदिशा जिले कैलाश सत्यार्थी को संयुक्त राष्ट्र के संयुक्त सतत विकास लक्ष्य के एडवोकेट के रूप में नियुक्त किया गया। तो जो नोबेल पुरस्कार विजेता है कैलाश सत्यार्थी, उनको संयुक्त सतत विकास लक्ष्य के लिए एडवोकेट के रूप में नियुक्त किया गया है। तो इस फैक्ट को भी आप आईएमपी कर लीजिए। मध्य प्रदेश ने प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना के क्रियान्वयन के लिए कौन सा स्थान प्राप्त किया है? तो ये है प्रथम स्थान प्राप्त किया है। मध्य प्रदेश ने एक जिला एक उत्पाद योजना में ग्वालियर कटनी जिले में सेड स्टोन, सेड स्टोन को शामिल किया गया है। घगुआ राष्ट्रीय जीवाश्म उद्यान मध्य प्रदेश के किस जिले में है? तो वो है डिंडोरी जिले में। रिपब्लिक डे कैंप में भोपाल की एनसीसी, एनसीसी कैडर की खुशी महावत, क्या नाम है? खुशी महावत को एयर विंग में प्रथम स्थान, प्रथम स्थान प्राप्त करने पर पीएम श्री नरेंद्र मोदी जी ने सम्मानित किया। तो आपसे क्वेश्चन आएगा कि खुशी महावत कहाँ कहाँ की है? तो वो है भोपाल की। एनसीसी कैडर में इन्होंने प्रथम स्थान प्राप्त करा है एयर विंग में, ठीक है। तो पीएम द्वारा इनको सम्मानित किया गया है।
मध्य प्रदेश की मत्स्य पालन नीति ये कब की गई है? तो ये 22 अगस्त 2008 को घोषणा घोषित किया गया है। मध्य प्रदेश के मुरैना जिले की सरसों को, ठीक है, और एक जिला एक उत्पाद के अंतर्गत शामिल किया गया है। देखना, जो मुरैना के पास भिंड है, भिंड और मुरैना दोनों में एक जिला एक उत्पाद के तहत सरसों को शामिल किया गया है। सतपुड़ा के घने जंगल किसकी रचना है? तो ये रचना है भवानी प्रसाद मिश्र की। ओडीओपी केला कहाँ शामिल किया गया है? तो ये है बुरहानपुर में। लाल बाग पैलेस कहाँ पर है? ये सही पता होगा, ये इंदौर में स्थित है। रानी तालाब मध्य प्रदेश के किस जिले में है? तो वो है रीवा जिले में। नर्मदा नदी पर स्थित सेठानी घाट कहाँ पर स्थित है? तो ये नर्मदापुरम में है। नर्मदा में ही, नर्मदापुरम में ही सेठानी घाट स्थित है। मध्य प्रदेश में ग्राम पंचायत क्षेत्र में आबादी क्षेत्र की भूमि पर पात्र परिवारों को आभासी भूखंड उपलब्ध कराने के लिए मुख्यमंत्री भू अधिकार योजना चलाई जा रही है। प्राकृतिक सौंदर्य और अध्यात्म का संगम सनमुंडा, सनमुंडा कहाँ स्थित है? तो ये अनूपपुर जिले में स्थित है। इस प्रकार के क्वेश्चन भी आप कर लेना कि ये क्वेश्चन इस प्रकार से क्वेश्चन आते हैं पीएससी में। इंदिरा सागर परियोजना नर्मदा नदी पर किस जिले में स्थित है? तो वो है खंडवा जिले में। संत, संत रविदास सामाजिक समरसता पुरस्कार की राशि दो लाख है, ठीक है, दो लाख है। इसे आप आईएमपी कर लीजिए। क्यों कर लीजिए? क्योंकि इनकी वर्तमान में मूर्ति स्थापित हो रही है कहां पर? सागर जिले में। आपसे रविदास कुंड पूछेगा तो सागर, रविदास स्मारक कहाँ स्थित कह रहे तो सागर। इनकी राशि, सम्मान राशि कौन सी कितनी है? तो वो है दो लाख। मध्य प्रदेश बाल आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? देवेंद्र मोरे। मुगलकालीन तेली की सराय मध्य प्रदेश के किस जिले में है? तो वो है हरदा जिले में। सौर ऊर्जा उत्पादन में मध्य प्रदेश का कौन सा स्थान है? तो वो है तीसरा स्थान है। सौर ऊर्जा उत्पादन में प्रथम स्थान किसका है? तो वो है गुजरात राज्य का। मध्य प्रदेश की पहली सिंचाई परियोजना कौन सी थी? तो चंबल थी। इसको याद करना, उन्नीस सौ तिरपन से उन्नीस सौ चौवन में मध्य प्रदेश की पहली सिंचाई परियोजना का नाम क्या था? तो वो था चंबल परियोजना।
पुष्प की विलासा किसकी रचना है? तो वो है माखनलाल चतुर्वेदी। मध्य प्रदेश का न्यूनतम सिंचाई वाला जिला कौन सा है? तो वो है डिंडोरी। इसे भी आप आईएमपी कर लीजिए। तिलवाड़ा घाट कहाँ स्थित है? जबलपुर में है। ये भी आईएमपी कर लीजिए। आईएमपी कर लीजिए कि जो महात्मा गांधी की अस्थियां थी इसी घाट में, यानी तिलवाड़ा घाट में ही विसर्जित की गई है, इसलिए ये महत्वपूर्ण हो जाता है। जल जीवन मिशन के तहत देश का पहला हर घर नल, हर घर नल से जल, हर घर नल से जल सर्टिफाइड वाला जिला कौन सा है? तो ये है बुरहानपुर। इसलिए ये आईएमपी हो जाता है क्योंकि ये देश में प्रथम है। हुआ क्लियर? प्राथमिक कृषि सहकारी शाखा समिति को कंप्यूटर करने वाला देश में प्रथम राज्य कौन सा है? तो वो है मध्य प्रदेश। हुआ क्लियर? इसे भी याद कर लेना। ऐतिहासिक आर्च डैम उमर डोली कहां पर स्थित है? तो ये है कटनी जिले में। देश का पहला ह्यूमन कैपिटल बैंक कहां पे स्थित है, स्थित है? तो ये है सुजालपुर में। चुटका ग्राम 2031 तक परमाणु रिएक्टर स्थापित किया जाएगा। कब तक? ये सन को याद कर लीजिए, एक कब तक? 31 तक, 2031 तक। कहां पर? मंडला जिले में। हाल ही में हबीबगंज रेलवे स्टेशन का नाम बदला गया है रानी कमलापति, और ये अंतिम गोंड शासिका थी रानी कमलापति। आईटी पर कहां पर है? तो ये इंदौर में। मां अमृता देवी बिश्नोई पार्क कहां बनाएगा? तो ये बनाएगा इंदौर में। देश का पहला संविधान पार्क कहां पर? वो है देवास में। एमपी की ऊर्जा राजधानी बढ़न सिंगरौली। रातापानी अभ्यारण्य रायसेन जिले में स्थित है। यह एकमात्र अभ्यारण्य है जिसमें से टाइगर प्रोजेक्ट चल रहा है। ठीक है, एकमात्र अभ्यारण्य है जिसमें टाइगर प्रोजेक्ट चल रहा है। सूर्य की पुत्री किसे कहा जाता है? तो वो है नदी कौन सी? ताप्ती नदी। तुअर दाल ओडी ओपी के अंतर्गत कौन सा है? नरसिंहपुर जिला है। मध्य प्रदेश भवन नई दिल्ली का लोकार्पण मुख्यमंत्री शिवराज चौहान ने कब किया है? 2023 को किया गया है, 2 फरवरी को। एक है मध्य लोक भवन, देखना जो मध्य प्रदेश भवन पूछेगा तो दिल्ली में है, और एक है मध्य लोक भवन पूछेगा तो मुंबई में। मध्य लोक पूछा तो मुंबई, मध्य प्रदेश भवन पूछा तो नई दिल्ली। हुआ क्लियर? ये दो में अंतर याद रखना। तो ये लेक्चर आप समाप्त होता है। ठीक है, ये लेक्चर पूरे फैक्ट वाले लेक्चर थे, इसमें कोई भी समझा नहीं, बिल्कुल कहानी तो थी नहीं। ठीक है, इसलिए ये लेक्चर को आप एक या दो बार पलटा लेना टू एक्स स्पीड में, तो आपको रट जाएगा। इसकी जो पीडीएफ है आपको Shri Vedanta Academy का जो Telegram चैनल है वहाँ प्राप्त हो जाएगी, तो प्लीज़ ज्वाइन कर लीजिए। Okay, thanks.